हेलो स्टूडेंट, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज हम करेंगे formation of image by convex lens when object placed at infinity. तो जल्दी से ड्रा करते हैं इसका Ray diagram. सबसे पहले मैंने इसे सिक्स सेंटीमीटर ओपन करके यहाँ पर ड्रा कर लिया और इस पॉइंट को लिख लिया टू एफ, यानी कि टू एफ टू। इसी तरह से दूसरी तरफ भी जितनी भी आपको मोटाई चाहिए आप ड्रा कर लेंगे और इसके बीच में हम लाइन ड्रा करके इसे लिखेंगे ऑप्टिकल सेंटर। इसके सेंटर में ये हमारा ओ हो गया ऑप्टिकल सेंटर। हमने सिक्स सेंटीमीटर लिया था रेडियस, तो हमारा थ्री सेंटीमीटर पर दोनों तरफ होगा एफ। इसमें लिखेंगे एफ वन और एफ टू। अब जो हमारा ऑब्जेक्ट है वह एट infinity है, तो जो रे ऑफ लाइट आएंगी वो पैरेलल आएंगी। हमें तो ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि एट infinity, infinity यानी कि बहुत ज़्यादा दूर है। तो जो भी रे ऑफ लाइट आएगी पैरेलल, वो आफ्टर रिफ्रैक्शन फोकस पर मिलेंगी। यहाँ पर हम एक रे ऑफ लाइट ड्रा करते हैं। बहुत सारी रे ऑफ लाइट आ रही तो एक से ज़्यादा रे ऑफ लाइट भी ड्रा कर सकते हैं। ये वाले प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है वो आफ्टर रिफ्रैक्शन सभी फोकस, यानी कि ये वाला पॉइंट और एफ वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट और एफ वाला पॉइंट सभी फोकस में से पास होंगे। जैसे हम ड्रा कर रहे हैं यहाँ पर, ये फोकस में से निकल गई। सेकंड, इस पॉइंट इस पॉइंट को अगेन मिलाएंगे, इसको सेम एफ के साथ। इसी तरह से इसको भी एफ के साथ। और नेक्स्ट रे को भी एफ के साथ। तो कहने का मतलब जितनी भी रे ऑफ लाइट आई वो सभी फो-, आफ्टर रिफ्रैक्शन फोकस में से पास होती है। तो इसलिए जो हमारी इमेज बनेगी when object at infinity, हम कहेंगे हमारी इमेज बनेगी वो एट फोकस, मतलब फोकस पर बनेगी। और यह रियल एंड इन्वर्टेड यानी कि उल्टी बनेगी और मच स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट यानी कि हाईली डिमिनिश्ड, वो बहुत ज़्यादा इसका साइज छोटा होगा, डॉट के आसपास साइज होगा, बहुत छोटा साइज होगा। तो अगर हम अब आपको कराएंगे नेक्स्ट वीडियो जिसमें हम बताएंगे when object place between optical centre and focus. तो वो वाली वीडियो देखने के लिए आपको यहाँ पर थंबनेल नज़र आ रहा होगा, तो वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.